Deepika Padukone और Ranveer Singh गणेश चतुर्थी के दिन ही अपने बच्चे के स्वागत के लिए अस्पताल पहुंचे थे और 8 सितंबर को ये बात सामने आई है कि वे माता पिता बन गए हैं। दीपिका पादुकोण और Ranveer Singh बॉलीवुड के बेस्ट कपल्स में से एक हैं। दोनों अपने पहले बच्चे को लेकर कई महीनों से एक्साइटेड हैं और अब वो घड़ी आ गई है कि वे माता पिता बन गए हैं। बच्चे के आने से पहले दोनों को अपनी लग्जरी कार में मुंबई के एच एन रिलायंस अस्पताल में आते हुए देखा गया, जिस पर हमेशा चौकस रहने वाले पपराजी ने नजर रखी। हालांकि वे दोनों कार में नजर नहीं आए, लेकिन इस नज़ारे ने फैंस में अटकलों का बाजार गर्म कर दिया है। वे सोच रहे हैं कि क्या उन्हें बधाई देने का समय आ गया है। इस बीच फेमस पपाराजी ने बता दिया है कि उन्हें एक प्यारी सी बेटी हुई है। दीपिका ने नन्ही परी को जन्म दिया है। प्राउड माता पिता ने पिछले हफ्ते मुंबई के श्री सिद्धि विनायक मंदिर में जाकर बच्चे के जन्म से पहले आशीर्वाद लिया और इस जीवन बदलने वाले पल की तैयारी की। जैसे जैसे ये खबर फैलती गई, दोस्तों, परिवार और फैंस ने दीपिका और रणवीर को माता पिता बनने के लिए शुभकामनाएं और बधाइयां दी। बॉलीवुड के इस पावर कपल की खुशी साफ झलक रही है और उनके फैंस उनके लिए इससे ज़्यादा खुश नहीं हो सकते हैं। पिछले हफ्ते प्रेग्नेंट दीपिका पादुकोण ने अपनी प्रेगनेंसी के बारे में चल रही अटकलों और आलोचनाओं को खत्म करने के लिए इंस्टाग्राम पर कई सारी फोटोज पोस्ट की। उन्होंने फैंस को पूरी तरह दीवाना बना दिया। नकली बेबी बम्प के आरोपों और उससे परेशान करने वाली ट्रोलिंग और शर्मिंदगी का सामना करने के बावजूद दीपिका ने फोटोज के साथ इन सब पर विराम लगा दिया। तस्वीरों में वह अपने पति Ranveer Singh के साथ पोज देती हुई दिखाई दी, जिन्होंने उनके बेबी बम्प को धीरे से सहलाया।